Hello friends, this is me Gargi and you're watching your favorite JBT Entertainment News channel. Social media sensation bold कपड़ों के चलते तो सबकी नज़रों में रहती हैं, पर अब ये बोल्ड बातों में भी छाने जा रही हैं। दरअसल नेटफ्लिक्स पर एक शो आ रहा है जिसको यश राज फिल्म्स की आधिकारिक वेब सीरीज द रोमांटिक्स नाम से लॉन्च किया गया है, जिसमें उदय के असफल एक्टिंग करियर की बात की गई है, जिसके बाद सोशल मीडिया सेंसेशन उर्फी काफ़ी भड़क गई है और एक लंबा चौड़ा पोस्ट शेयर किया है और नेपोटिज्म का असली मतलब समझाया है आदित्य को। दरअसल आदित्य ने शो में कहा है कि इतने बड़े बैनर से जुड़े होने के बाद भी उदय को कोई स्टार नहीं बना पाया। इसी बात पर गुस्सा जाहिर करते हुए उर्फी ने आदित्य को नेपोटिज्म का मतलब समझाया और कहा, टैलेंट ना होते हुए भी उदय चोपड़ा को बार-बार काम मिला। फिर कहा, नेपोटिज्म का मतलब सक्सेस नहीं, ये मौके मिलने के बारे में है। शक्ल अच्छी नहीं थी। फिर बोला इन्होंने कि इन्होंने बस पॉइंट रखा है और कुछ नहीं, अच्छी एक्टिंग नहीं थी, फिल्म बार-बार फ्लॉप हो रही थी, बॉक्स ऑफिस पर फिल्म का अता पता नहीं था, पर फिर भी उन्हें काम मिल रहा था। उर्फी की बात यही खत्म नहीं हुई, उन्होंने आगे कहा कि अगर यही उदय चोपड़ा ना होकर चौहान होता तो एक फ्लॉप के बाद ही सब मौके बंद हो जाते। उनका कहना है कि आप लोग नेपोटिज्म पर इस तरह डिफेंड करेंगे, सच में मतलब अब कंगना के बाद उर्फी है जो बिना अंजाम सोचे सबको आड़े हाथों लेती नजर आ रही हैं। Well, that's it for now. For more updated entertainment news please log in our website W W W dot the J B T dot com.